देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नीति में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। प्रधानमंत्री जी बयान दे रहे थे, वो बयान के अंश मैं आपको सुना नहीं सकता, सिर्फ बता सकता हूं। राजस्थान के अंदर पेट्रोल महंगा है, जब सरकार आ जाएगी इसकी समीक्षा की जाएगी। बिल्कुल अच्छा लगता है। पेट्रोल, खाना, चीनी, आटा, चावल, तेल जब ये महंगा होता है तो इसकी समीक्षा वाकई सरकारों को करनी चाहिए ताकि आम आदमियों को आराम से उनकी ज़रूरत की चीज़ मिल जाए। लेकिन इस खबर के पीछे भी खबर है। पहले मैं आपको खबर ही दिखा देता हूं प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा। narendra modi जी ने के ट्विटर पर भी ये पूरा वीडियो है और अखबार ने भी इसको छापा है। लेकिन उन्होंने कहा यह है कि कांग्रेस की लूट नीति की वजह से, लूट नीति की वजह से राजस्थान में पेट्रोल इतना महंगा है कि इसलिए भाजपा की सरकार बनते ही इसकी कीमतों की समीक्षा की जाएगी। कितनी अच्छी बात है, अच्छी लग रही है आपको, लगनी भी चाहिए। लेकिन अब हुआ क्या है वो मैं आपको दिखाता हूं। दर्शकों, बात यह है कि अगर ये लूट नीति है राजस्थान में तो ये लूट नीति मध्य प्रदेश में क्यों है? आपको मैं दिखाता हूं। एक साहब ने लिखा कि सर, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में किस नीति के तहत पेट्रोल महंगा है ये बताइएगा, वरना लोग समझेंगे कि आप जुमला फेंक रहे हैं। उसने पूरा का पूरा चार्ट जो है डाल दिया है। आप देखेंगे कि राजस्थान के अंदर 108 रुपये प्रति लीटर का ये पेट्रोल लोगों को मिल रहा है। कम होना चाहिए। राजस्थान सरकार अगर इसके अंदर लूट नीति का इस्तेमाल कर रही है तो आपके जो प्रदेश हैं जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं वहां तो आप बिल्कुल खुले हैं, कम कर दीजिए। शिवराज जी आपसे बाहर हैं, वो तो मुख्यमंत्री बनने को भी नहीं कह पा रहे हैं डर की वजह से, लोगों का ऐसा आरोप है। अब आप देखें मध्य प्रदेश में 109 रुपए है। क्या मध्य प्रदेश के पूरे टोटल ट्रिप में बार बार हर दूसरे चौथे दिन अमित शाह जा रहे थे, प्रधानमंत्री जा रहे थे, आपने ये जिक्र सुना? क्या मध्य प्रदेश हिंदुस्तान का हिस्सा है या नहीं, या पाकिस्तान में है? यही है ना। तो फिर 109 रुपये वहां बियरेबल क्यों है और राजस्थान में जैसे ही कांग्रेस की सरकार आती है वहां पर बियरेबल क्यों नहीं है? क्या वजह है? क्या वहां के लोग भारतवासी हैं, वहां के लोग नहीं हैं? जो महंगाई से पीड़ित राजस्थान में है मान्यवर, वही जो है महाराष्ट्र के अंदर है, मध्य प्रदेश के अंदर है। चलिए अब आगे देखिएगा जनाब मन, महाराष्ट्र में 106 रुपये है। चलिए फिर भी महंगा तो है। मणिपुर में भी 101 है, मेघालय में 96 है, मिजोरम में 95 है, नागालैंड में 18 है, उड़ीसा में 105 है। उड़ीसा में पांडुचेरी में 95 है, पंजाब में 98 है। चलिए खैर, तो दर्शकों ये चीज़ है। अब मैं आपको एक चीज़ की तरफ और लेके चलता हूँ। हालांकि कुछ लोगों ने और भी कहा है कि गुजरात में तो पेट्रोल मुफ्त मिलता है, गुजरात में 28 साल से भाजपा सरकार है, वहां पर समीक्षा क्यों नहीं करते, हितेंद्र पांड्या बोल रहे हैं ये। अब दर्शकों बात ऐसी है कि जब चुनाव आते हैं, अच्छा एक बात और भी है, जुमलों में फंसने का काम हम भी तो करते हैं, मैं आपसे भी कह सकता हूं। जब नेता कोई बात कहता है, एक बात के पर्दे में सो बात करे है, दिल उनसे तमन्नाएं मुलाकात करे है, हाय उस शौक का अंदाज़े तकल्लुम, तकल्लुम कहते हैं कलाम को बोलने को, हाय उस शौक का अंदाज़े तकल्लुम, एक बात के पर्दे में सौ बात करे। तो पूरी बात तो बता दी जाए। चलिए ये तो बात हो गई है। एक जगह और बताता हूं आपको मैं, गैस का सिलेंडर आपको याद है कहां पर कम हुआ? राजस्थान में कम हुआ। 500 रुपए का सिलेंडर काफी वक्त से पहले दे रहे ashokgehlot, लेकिन उत्तर प्रदेश में क्या रेट है? मध्य प्रदेश में अभी आकर के मामा जी ने कहा हम 450 का देंगे, बिल्कुल लबे दम आकर के। तो आपको सिलेंडर महंगा नजर नहीं आ रहा था? जो तेल जिसमें सब्जी बनती है, अभी की तो बात है, 100 रुपये, 80 रुपये, 120 रुपये बिका करता था, 200 तक चला गया था, अब शायद 10-20 रुपये कम है। कहने का मतलब यह, जो आटा 20 रुपये मिलता था वो 40-38 हो गया, जो तेल 100 रुपये मिला करता था वो 200 हो गया, जो दालें 50 मिलती थी वो 150 हो गई हैं, जो 100 मिलती थी वो 200 हो गई हैं। ये हालात क्या हैं? जो बजट किचन का, महिलाओं का, प्रधानमंत्री जी आपके कार्यकाल में बिगड़ता जा रहा है, जो बिजली के बिल्स आपकी वजह से और आपकी नीतियों की वजह से, आपके उद्योगपति नीतियों की वजह से महंगे हो रहे हैं, इसी राजस्थान की तो बात है। पेट्रोल की लागत पे समीक्षा आप करने जा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। समीक्षा मत कहिए, आप कहिए हम कम कर देंगे। जो राज्य सरकारें लेती हैं, जो सेस के रूप में आप लेते हैं, उसको आप कम कर देंगे, आप कह दीजिए ना, लेकिन नहीं करेंगे। अभी पिछले दिनों आपको याद होगा 2014 में जब सरकार आई तो प्रधानमंत्री जी का वो मकौला, वो ये बदकिस्मतों की सरकार है, वो किस्मतों वालों की सरकार है, हमारे आते ही पेट्रोल जो है अंतर्राष्ट्रीय जगत में सस्ता हो गया, किसे चुनेंगे आप, कहा नहीं कहा। अब वो कहने की बात यह है कि ये जो बेसिकली पेट्रोल का जो दाम है, एक बार एक मंत्री हैं केंद्र में महेंद्र नाथ पांडे, उनसे मेरा राब्ता हुआ, मैंने पूछा, मैंने साहब ये पेट्रोल महंगा हो रहा है, डीजल महंगा हो रहा है। कह रहे यार इसके अंदर हमारा कोई रोल नहीं है, ये तो अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो कच्चे तेल के रेट बढ़ जाते हैं उसके तरह से वो जो है तय हुआ करता है। बिल्कुल अच्छी बात है।
लेकिन अब ये बताइए फिर आप समीक्षा कैसे करेंगे? वो तो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे पैसे बढ़ेंगे तो बढ़ा देंगे, लेकिन आप तो ऐसा भी नहीं करते। कोविड के समय 20 से 25 डॉलर प्रति बैरल की जो है वहां पर जो है कीमतें गिर गई थी और हमारे भारत सरकार ने खजाना भर लिया था पेट्रोल का, सारे के सारे जितने भी कुएं थे सब भर लिए थे। <laughs> कम हुए थे पैसे? नहीं हुए। क्यों? अब राजस्थान में गहलोत की सरकार है, 25 लाख रुपए का बीमा दे दिया है, सड़कों का निज़ाम बदल दिया है, और पेट्रोल जो है सिलेंडर एक ज़माने से 500 रुपये का दे रहा है, बिजली वहाँ पर सस्ती मिल रही है, मुफ्त मिल रही है, तो कैसे उसको काउंटर किया जाए? कभी कन्हैया लाल को लाया जाता है, कभी वो दर्जी को जो गर्दन काट दी गई थी उसको लाया जाता है, जुनैद नासिर का जिक्र नहीं होता है वहां पर, इस चीज़ का जिक्र होता है। दर्शकों बात ऐसी, प्रधानमंत्री तो कम से कम इस पद पर बैठे हैं, वो तो खबरों को पूरी ही बता सकते हैं। खबरें तो बताने का काम हमारा है, खैर अपनी बात को तो पूरा बता सकते हैं, लेकिन अधूरी बात पूरे सच से, पूरे झूठ से ज़्यादा खतरनाक होता है। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।